मैं चाहकर भी उसकी मदद नहीं कर सकता। वह चाहकर भी इस नौकरी को नहीं छोड़ सकता। वह चाहकर भी आपके साथ नहीं जा सकता। मैं चाहकर भी आपकी मदद नहीं कर सकती। मैं चाहकर भी आपसे बात नहीं कर सकती। तो english में हम इन sentences को कैसे बोलेंगे? सो गाइस, ऐसे sentences को बनाने के लिए स्ट्रक्चर है। सबसे पहले हम यूज़ करेंगे sentence जो किसी भी टेंस में हो सकता है। फिर आप यूज़ करोगे इवन इफ़। इवन इफ़ के बाद समवन। समवन मतलब वो पर्सन जो चाहकर काम नहीं कर पाया। जैसे even if I, even if he, even if she, even if they, तो आप उसके अकॉर्डिंग यूज़ करोगे। उसके बाद वॉन्ट यूज़ करोगे, वॉन्ट के बाद टू यूज़ करोगे। सो, अगर आपका समवन जिस पर्सन को आप डिफाइन कर रहे हो जो चाहकर भी काम नहीं कर सकता, वो अगर सिंगुलर है तो वांट्स टू आएगा और अगर प्लूरल है तो वांट टू आएगा। जैसे I want to, even if I want to, even if she wants to, even if he wants to, तो उस वे में ये स्ट्रक्चर चेंज हो जाएगा। चलो कुछ एग्जाम्पल्स की मदद से समझते हैं। एग्जाम्पल है, मैं चाहकर भी उसकी मदद नहीं कर सकता। I can't help him even if I want to. I can't help him even if I want to. Next है, वह चाहकर भी इस नौकरी को नहीं छोड़ सकता। He can not leave this job even if he wants to. तो यहाँ पे जो सब्जेक्ट है वो ही है। कौन नहीं छोड़ सकता? वह नहीं छोड़ सकता। तो जो वह है, ही है, वो सिंगुलर है, इसलिए हम वांट्स यूज़ करेंगे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस यूज़ करेंगे। He can not leave this job even if he wants to. वह चाहकर भी आपके साथ नहीं जा सकता। He can't go with you even if he wants to. He can't go with you even if he wants to. मैं चाहकर भी आपको नहीं रोक सकता। I can't stop you even if I want to. I can't stop you even if I want to.